नमस्कार मित्रो हमारी चैनल में आपका स्वागत है दोस्तो आज हम आपको 24 वोल्ट का रेगुलेटर यानि कट आउट चेक करके बताएंगे कि वो कैसे चेक होता है वो ठीक है या खराब है तो देखिए दोस्तो यह है चेकिंग करने की मसीन अगर हमें 12 वोल्ट पर करना है तो उपर करेंगे और 24 पर करना है तो नीचे करेंगे तो इसे हम 24 पर कर देते हैं और इसको कर देते हैं और अब देखिए यह तारे हैं कर देते हैं कि अच्छार तार्य है ने ब्लेक ब्लेक में ग्रीन ग्रीन में रेड रेड में और यल्लो वाइट में कि अब देखिए चेक कैसे करते हैं यह इसको यहां से गुमाएंगे हैं यह देखिए हम इसको गुमाते हैं वह लाइट ओन हो गई और अगर हमारा एक कट आउट सही होगा तो यह सुई यहां बीच के बाद स्रेड निसान पर आके अगर ग्रीन लाइट जलेगी और बंद हो जाएगी देखो ग्रीन लाइट जलने लगी अगर यह 24 वोल्ट है तो यहां 24 वोल्ट पर आके बंद हो जाएगी बंद हो गई इसका मतलब हमारा कट आउट ठीक है आई यह देखिए यह रड़ रेड में ब्लेक में ब्लेक और यह ग्रीन में ग्रीं ज्रीओं एट में वाइट इस तो इसका मतलब हमारा कट आउट बिल्कोल एक ठीक है और अगर यह खराब होता तो वो लाइट नहीं जलती हरे वाली और यह सुई यहां पर आके यह सुई वो लाइट जली रहती हरे वाली